जय हिंद friends, welcome back to our YouTube channel. Friends, पिछले वीडियो के अंदर हमने बात करी थी कुछ जो ट्रीटमेंट मेथड्स होते हैं, that is water softening methods, उनके बारे में। आज के इस वीडियो के अंदर जो एक्सटर्नल ट्रीटमेंट मेथड्स है उसका दूसरे नंबर का हम लोग देखेंगे, जो कि हमारा lime soda process. ठीक है, तो मैंने आपको तीन मेथड्स बताए थे एक्सटर्नल ट्रीटमेंट के अंदर, उसमें से दूसरा हमारा है lime soda process. ठीक है, तो आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे फ्रेंड्स बिल्कुल बेसिक से कि lime soda process क्या होती है, ठीक है, कैसे परफॉर्म किया जाता है और कितने टाइप की lime soda process होती है। Then फिर हम लोग डिटेल में बात करेंगे आज के इस वीडियो के अंदर cold lime soda process की, और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे hot lime soda process के बारे में, नहीं तो वो वीडियो बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा। ठीक है, तो हम लोग बिल्कुल बेसिक से बात करते हैं सबसे पहले फ्रेंड्स की आखिर में आ, जो lime soda process है ये क्या होता है। तो सिंपल सी भाषा में कहा गया है कि lime soda process एक ऐसी प्रोसेस है जो कि हमारे सोल्यूबल कैल्शियम या फिर मैग्नीशियम के सॉल्ट्स थे। ठीक है, सिंपल सी भाषा में क्या कहा गया है कि lime soda process converts soluble calcium, magnesium, aluminium and iron salt. देखो सिंपल सी भाषा में आप ये कह दीजिएगा कि lime soda process एक ऐसी प्रोसेस है जिसके अंदर मल्टीवेलेंट कैटायंस के जो सॉल्ट्स है वो इनसॉल्युबल कंपाउंड में कन्वर्ट होते हैं। ठीक है, इनको क्या कह सकते हैं, मल्टीवेलेंट कैटायंस। मैं आपके लिए लिख देता हूं मल्टीवेलेंट कैटायंस। अब इनको मल्टीवेलेंट कैटायंस क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि देखो जैसे कि मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम टू प्लस, कैल्शियम two plus है ना, फिर इधर से ए एल थ्री प्लस और iron F E two plus बोल दो या फिर एफ ई थ्री प्लस बोल दो, दोनों पॉसिबल है। तो इनके जो सॉल्ट्स है जिनकी वजह से हमारा क्या होती है, हार्डनेस होती है, उस हार्डनेस को एक प्रकार से इनसॉल्युबल कंपाउंड में कन्वर्ट करता है कौन, lime soda process. ठीक है, तो मेरे ख्याल से ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट अगर बात करें फ्रेंड्स कि यहाँ पर जो केमिकल का यूज किया जाता है इस प्रोसेस के लिए वो है हमारे क्या, lime that is and soda. समझिएगा कि जो केमिकल का यहाँ पर यूज हो रहा है वो हमारे है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और सोडा Na2CO3। अब ये जो हमारे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और जो सोडा है इनको एक फिक्स्ड अमाउंट में, कैलकुलेटेड अमाउंट में ऐड किया जाता है, जिससे कि ये क्या करते हैं, जो भी हमारे मल्टीवेलेंट कैटायन के सॉल्ट से उनको इनसॉल्युबल कंपाउंड्स में कन्वर्ट कर देते हैं। ठीक है, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। आपसे कोई पूछेगा कि बताइए lime soda process के अंदर कौन से केमिकल्स का यूज किया जाता है, तो इन केमिकल्स का यूज हम लोग करेंगे, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और सोडा का। ठीक है, नेक्स्ट अगर बात करें फ्रेंड्स इसी के अंदर हम, तो आउटकम्स क्या होगा, इनकी वजह से हमको बहुत सारे प्रेसिपिटेट देखने को मिलेंगे, जैसे कि कैल्शियम कार्बोनेट या फिर मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, FeOH whole thrice या फिर LOH whole thrice. ठीक है, तो ये सारे के सारे हमको क्या देखने को मिलेंगे फ्रेंड्स, ये होते हैं प्रेसिपिटेट।
ठीक है, पीपीटी जिनको हम बोलते हैं। तो क्या होगा कि जो आपके हार्ड वाटर के अंदर जो सॉल्ट्स प्रेजेंट थे वो सॉल्ट्स जब आप इसके अंदर ये चीज मिलाएँगे, डेट is ये केमिकल्स मिलाएँगे, तो इन केमिकल्स जब उसके साथ रिएक्शन करेंगे तो वहाँ से ये प्रेसिपिटेट का फॉर्मेशन करेंगे और इस प्रेसिपिटेट को हम लोग रिमूव कर देंगे, तो वहाँ से हमारा वाटर कैसा हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा। तो मेरे ख्याल से यहाँ तक की चीजें आपको क्लियर हो गई होगी कि lime soda process क्या होता है, कौन-कौन से केमिकल्स की हमको जरूरत लगने वाली है, देन उसका क्या आउटकम या क्या रिजल्ट आने वाला है। तो रिजल्ट ये आएगा कि जो भी हमारे सॉल्ट्स प्रेजेंट थे वाटर के अंदर उनका प्रेसिपिटेट बन जाएगा और प्रेसिपिटेट को हम अलग कर देंगे तो हमको सॉफ्ट वाटर मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पर कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं फ्रेंड्स जिससे कि आप एफिशिएंट यूज कर सकते हैं lime soda process का। ठीक है, तो क्या एफिशिएंट यूज हो सकता है, जैसे कि आप proper time for completion of the reaction, इनकी रिएक्शन होगी, जैसे कि आप केमिकल मिलाएँगे ना रिएक्शन में आपको बताऊँगा कि हार्ड वाटर के अंदर जब आपने केमिकल मिलाया तो इसको एक टाइम लगेगा पूरे कंप्लीट होने के लिए, तो इसलिए आप प्रॉपर टाइम दे दो जिससे कि रिएक्शन वहाँ पर कंप्लीट हो जाए। दूसरा कि थोरोली मिक्स करो केमिकल को और हार्ड वाटर को, जिससे कि वहाँ पर प्रेसिपिटेशन का फॉर्मेशन अच्छे से हो। ठीक है, नेक्स्ट, ये reaction rates are accelerated by heating, by heating as done, मतलब कि done in hot lime soda process. आप क्या कर सकते हैं, जो रिएक्शन है रिएक्शंस को एक्सेलरेट कर सकते हैं, डेट इज एक प्रकार का कैटालिसिस का काम आप कर सकते हैं उसको गर्म करके, डेट इज हीटिंग प्रोवाइड करा के, जो कि हम लोग hot lime soda process के अंदर देखेंगे। ठीक है, तो फ्रेंड्स मेरे ख्याल से ये पॉइंट्स आपको क्लियर हो गए होंगे external treatment lime soda process के अंदर और कैसे हम लोग lime soda process की एफिशिएंसी को बढ़ा सकते हैं, वो भी ये तीनों पॉइंट्स आपको दिमाग में रख लेना है। ठीक है, आगे अगर बात करें फ्रेंड्स तो हमारे जो एक्सटर्नल ट्रीटमेंट मेथड से दो टाइप के होते हैं, मैं आपको बता रहा हूं, एक cold lime soda process, दूसरा hot lime soda process. आज हम लोग बात करेंगे इस वीडियो के अंदर पूरा का पूरा हमारा cold lime soda process का। ठीक है, तो जैसे कि cold lime soda process से आप क्या समझते हैं कि एक ऐसा मतलब अगर वाटर को, वाटर का ट्रीटमेंट हम लाइम और सोडा के साथ कर रहे हैं अगर रूम टेम्परेचर पे, मतलब यहाँ पर लिखा गया है कि water is treated with lime and soda at room temperature. तो अगर रूम टेम्परेचर पर हमने ट्रीटमेंट किया है तो वहाँ से जो हमको प्रोसेस मिलेगी वो हो जाएगी cold lime soda process. और अगर हमने वाटर को गर्म करने के बाद उसके अंदर लाइम और सोडा का मिक्सचर कर रहे हैं तो वो हमारी हो जाएगी hot lime soda process, जिसको हम आगे चल के डिस्कस करेंगे। अभी का फोकस हमारा cold lime soda process पर है, तो मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गया होगा कि अगर वाटर को हम लोग ट्रीट कर रहे हैं at room temperature with the help of lime and soda, तो वो हमारा हो जाएगा cold lime soda process. क्या इसके कैरेक्टरिस्टिक्स होने वाले डेट is किसके, cold lime soda process के। तो यहाँ पर क्या होगा फ्रेंड्स कि जो फाइन प्रेसिपिटेट्स होंगे जो कि हमारे बने हैं यहाँ पर, वो आसानी से सेटल डाउन नहीं होते हैं, और अगर सेटल डाउन नहीं हो रहे हैं तो उनको फिल्टर करना भी थोड़ा मुश्किल होता है।
ठीक है, क्या बोले कि cold lime soda process के अंदर जो हमारे फाइन प्रेसिपिटेट्स का फॉर्मेशन हुआ है वो सेटल डाउन नहीं होते हैं, जिसकी वजह से उनको फिल्टर करना पॉसिबल नहीं होता है या आसानी से उसको फिल्टर नहीं कर पाते हैं। इसलिए उनको जरूरत होती है फ्रेंड्स कुछ कोगुलेंट्स की, लाइक जैसे aluminate to help filter out the precipitate. मतलब कि cold lime soda process के अंदर हमको कोगुलेंट्स की जरूरत होगी, जैसे कि आप सोडियम एल्यूमिनेट यहाँ पर ले सकते हैं कि ये एक प्रकार का कोगुलेंट है। कोगुलेंट क्या करता है फ्रेंड्स, जो भी छोटे-छोटे स्मॉल पार्टिकल्स रहेंगे, ये प्रेसिपिटेट रहेगा, उसको एक एक्यूमुलेशन बना देता है, एक्यूमुलेट करके एक हेवी पार्टिकल बना देता है, और वो हेवी पार्टिकल जो रहेगा वो हमारा क्या करेगा, under the action of gravity settle कर जाता है। ठीक है, ओके, तो यहाँ तक के पॉइंट्स मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गया होगा। देखो, water treated with cold lime soda process have residual hardness of, मतलब कि हमने, अ, जो इस वाटर को cold lime soda process से ट्रीट कर रहे हैं उसमें रेसिडुअल हार्डनेस मतलब आफ्टर ट्रीटमेंट 50 टू 60 ppm तक उसकी हार्डनेस रह जाती है। ठीक है, तो मेरे ख्याल से यहाँ तक की बातें क्लियर हो गई होगी। ये रिएक्शंस आप देख सकते हैं कि सोडियम एल्यूमिनेट की रिएक्शन वाटर के साथ होगी तो यहाँ से क्या मिलेगा, NaOH, अ, प्लस this, and ये हमारे क्या है, पीपीटी आप लोग बोल सकते हैं, ये पीपीटी है, यहाँ पर ये भी पीपीटी है और इन पीपीटी को हम लोग आसानी से रिमूव कर सकते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये रिएक्शन थोड़ी सी आपको ध्यान में रख लेनी है, अगर नहीं भी रखेंगे तो भी कोई बात नहीं, ज्यादा लोड नहीं लेना है। ठीक है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़िए और वहां पर ये, ये सारे पॉइंट्स अगर लिखेंगे तो आपको पूरे पूरे मार्क्स मिलेंगे, बट कोशिश करिएगा फिर भी रिएक्शंस अगर याद हो जाती है तो अच्छी बात है। ठीक है, आगे बात करें फ्रेंड्स इसी के अंदर कि जो cold lime soda process है हमारी दो टाइप की हो सकती है। देखो, या बोले हम लोग cold lime soda process को दो टाइप से कराया जा सकता है, एक इंटरमिटेंट टाइप होता है, दूसरा हमारा होता है continuous cold lime soda process या सोडा सॉफ्टनर। तो देखो इंटरमिटेंट का मतलब क्या है, स्टैटिक हो जाएगा, रुका हुआ पानी भर दिया आपने, उसका प्रोसेस कंप्लीट होगा, then उसके कुछ बाद, ठीक है, मैं समझाऊँगा अभी। कंटिन्यूअस एक ये भी होता है। तो देखो इंटरमिटेंट की पहले अगर हम बात कर ले तो इंटरमिटेंट में क्या होता है फ्रेंड्स, एक टैंक होता है, ठीक है, सुनिएगा ध्यान से, फिर इसका लिखा हुआ भी मैं आपको दिखाऊँगा। यहाँ पर क्या होता है, एक टैंक होता है, जैसे कि आप आपके सामने देख सकते हैं। इस टैंक में एक टर्मिनल से, डेट is एक साइड से हम लोग केमिकल डालते हैं, ठीक है, केमिकल जैसे कि मेरा लाइम हो गया प्लस सोडा हो गया। दूसरी साइड से हम लोग क्या करते हैं फ्रेंड्स, रो वाटर डालते हैं। तो इधर से मैंने केमिकल डाला, इधर से मैंने रो वाटर डाला, और क्या करेंगे, स्टीरर होता है इसके अंदर, मतलब इस, अ, जो टैंक है इसके अंदर एक स्टीरर रहता है जो कि रोटेट करता है, जिससे कि क्या होगा, लाइम और soda plus raw water thoroughly mix हो जाएगा, अच्छे से मिक्स होने लगेगा। ये जैसे मिक्सर होता है ना घर में, ग्राइंडर जिसको हम बोल-, बोलते हैं, तो वह क्या करता है, हम जो भी चीज उसके अंदर डालते हैं वो अच्छे से पीस देता है उसको। सिमिलर तरीके से जो स्टीरर है इसका काम है कि वाटर के अंदर जो भी हमने केमिकल डाला और जो रो वाटर है दोनों को थोरोली मिक्स कर देगा, जिससे कि एक रिएक्शन अच्छे से होगी। किसकी? हमारे केमिकल्स और रो वाटर की रिएक्शन अच्छे से होगी। अब जैसे ही ये केमिकल हमारे रो वाटर के साथ रिएक्शन करेंगे तो यहाँ से ये कुछ पीपीटी का फॉर्मेशन करेंगे। तो जो पीपीटी का फॉर्मेशन हुआ है फ्रेंड्स, वो हमारे बॉटम पे जाके क्या होता है, रुक जाएगा, सेटल डाउन हो जाएगा। और, और अब ये अगर पीपीटी हमारे नीचे जाके सेटल डाउन हो गया, मतलब कि ये क्या प्रकार का हो गया, इनसॉल्यूबल हो गया, मेरा इनसॉल्यूबल पीपीटी हो गया। अब इनसॉल्यूबल पीपीटी हो गया तो जो बचा कुचा वाटर है इस वाटर को हम लोग निकाल देते हैं, आउटलेट फॉर सॉफ्टेंड वाटर। मतलब यहाँ से जो भी सॉफ्ट वाटर है उस सॉफ्ट वाटर को हम लोग क्या करेंगे, रिमूव कर लेंगे। क्लियर हुआ? तो ये सारी प्रोसेस है किसकी, इंटरमिटेंट टाइप की, जो कि हमारा क्या है, एक cold lime soda process के अंदर इसका यूज किया जाता है। फिर से बता देता हूं इंटरमिटेंट में क्या होता है, मैं लिख के लाया हूं आपको, वो बताऊंगा, ज्यादा अच्छे से क्लियर होगा। अभी छोड़ दो इसको। देखो continuous cold lime soda process हमारे तीन टाइप के होते हैं, एक कन्वेंशनल टाइप का हो गया, एक स्लज ब्लैंकेट टाइप का हो गया, एक कैटलिस्ट और स्प्रे क्रेटर टाइप का हो गया। तो हम लोग बात करेंगे कन्वेंशनल टाइप के ऊपर, ठीक है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो देखो यहाँ पर हम बात करते हैं सबसे पहले इंटरमिटेंट टाइप के लिए। तो ये जो भी मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया था ना, सारा यहाँ पर लिख दिया आपके लिए मैंने। देखो it consist a pair of tanks which are used in turn for softening water. Pair of tanks मतलब दो टैंक्स होते हैं या उससे भी ज्यादा हो सकते हैं, ठीक है। साथ में each tank is equipped with mechanical stirrer. इसके अंदर सबके हर एक टैंक के अंदर एक मैकेनिकल स्टीरर लगा होता है जिसका काम होता है मिक्स करना, किसको, रो वाटर और केमिकल्स को। और साथ में इस टैंक के अंदर एक आउटलेट भी होता है जहां से हमारा क्या होता है, सॉफ्ट वाटर को निकाला जाता है या फिर स्लज को निकाला जाता है। देखो यहाँ पर जब रिएक्शंस हो रही थी हमारे केमिकल्स और रॉ वाटर्स के बीच में, तो इन्होंने रिएक्शंस करी। रिएक्शन करने के बाद प्रेसिपिटेट का फॉर्मेशन किया। ये प्रेसिपिटेट का जब फॉर्मेशन हुआ तो क्या होगा, जब ये एक्सेस में हो जाएगा, इसकी एक वैल्यू से ऊपर तक ये पहुंच जाएगा, तो इसको निकालना जरूरी हो जाता है। तो इसको निकाला जाता है स्लज आउटलेट की मदद से। और जो सॉफ्टेंड वाटर है, डेट is soft water है, उसको आउटलेट फॉर सॉफ्टेंड वाटर यहाँ से रिमूव कर लिया जाता है और यूज कर लिया जाता है बॉयलर्स के अंदर, ठीक है। तो यहाँ तक की बात मेरे ख्याल से क्लियर होगी। यहाँ पर लिखा गया कि this raw water and chemicals are passed simultaneously into the tank from opposite end and stirring is done for the proper mixing. Already मैं आपको एक्सप्लेन किया हुआ हूँ, ठीक है। तो आप इसको नोट्स में लिख सकते हैं जिससे कि आपको कॉन्फिडेंस रहे कि आप एग्जाम में इसको अच्छे से लिखेंगे। नेक्स्ट अगर बात करें फ्रेंड्स, कि क्या करते हैं, इस प्रोसेस को एक्सेलरेट करने के लिए हम लोग कभी-कभी, जैसे कि फर्स्ट टाइम पर हमने ये प्रोसेस कराई थी, that is intermittent type का अगर हमने पहला ट्रीटमेंट करा है तो उसमें से कुछ स्लज जो यहाँ से हम लोग निकाल रहे थे ना, उस स्लज को फिर से नए वाले जो सीक्वेंस में जो रहेगा उसके अंदर डाल देते हैं, जिससे कि क्या होता है, रिएक्शंस फास्ट हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर यही लिखा गया है कि for accelerating the process some sludge from the previous operation is also added. ठीक है, तो ये भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट अगर बात करें फ्रेंड्स तो वो है हमारा continuous cold lime soda process. देखो कंटिन्यूअस में क्या होता है, ये प्रोसेस चलती रहती है, इसके लिए हमको रुकने की जरूरत नहीं है। जैसे कि इस वाले में इंटरमीडिएट में क्या था, हमको पहले केमिकल डाल देंगे, इधर से हम लोग वाटर डाल देते, देन इसको हम कुछ टाइम तक घुमाते रहते थे, घुमाते रहते थे, देन इस वाटर को निकालेंगे, देन फिर अगेन सेम प्रोसेस फॉलो करेंगे। लेकिन फ्रेंड्स कंटिन्यूअस में क्या होता है, यहां से देखो पहले आपको सारे पार्ट्स में बता देता हूं। कंटिन्यूअस lime soda process के अंदर ये एक हमारा चैम्बर है, इसको हम लोग इंटरनल चैम्बर कह देंगे, जिसको हमने मैंने रेड से बनाया। ये मेरा क्या है फ्रेंड्स, इंटरनल या इनर चैम्बर है, जिसके अंदर क्या होता है फ्रेंड्स, हमारा एक प्रकार से जो स्टीरर लगा होता है, साथ में मोटर होती है, जो कि स्टीरर जो है ये इस मोटर से कनेक्टेड होता है कि मोटर को हम लोग घुमाएंगे तो ये स्टीरर भी क्या करेगा, घूमने लगेगा, है ना। और इनर चैम्बर में हम लोग क्या करते हैं, रो वाटर डालते हैं, साथ में केमिकल्स भी डालते हैं और इस मोटर को चालू कर देते हैं, जिससे कि जो हमारे रो वाटर है और केमिकल है वो क्या करेंगे, थोरोली मिक्स हो जाएंगे। ठीक है, यहां तक चीजें मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गई होगी। अब क्या होगा फ्रेंड्स, जब हमारे केमिकल्स इनर चैम्बर के अंदर जब हमारे केमिकल्स और रो वाटर थोरोली मिक्स हो जाएंगे तो यहां पर क्या होगा, हमारी रिएक्शंस होगी और रिएक्शंस में क्या होगा फ्रेंड्स, प्रेसिपिटेट बनेगा, जो प्रेसिपिटेट हमारा एज ए स्लज की तरह यहां पर इकट्ठा हो जाएगा स्लज आउटलेट के पास। ठीक है, अब क्या हुआ, आपने केमिकल डाला, आपने रो वाटर डाला, आपने स्टीरर घुमाया, तो यहां से वेल मिक्स हो गया, एक अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। मिक्स होने की वजह से क्या हुआ, रिएक्शंस हुई, रिएक्शंस होने की वजह से वहां पर क्या हुआ, स्लज का फॉर्मेशन हुआ और जो हार्ड वाटर था वो कैसा हो गया, सॉफ्ट वाटर हो गया। तो क्या होगा फ्रेंड्स, ये आउटर चैम्बर है मेरा, ये बाहर वाला क्या है, आउटर चैम्बर। ठीक है, तो अब क्या होगा फ्रेंड्स, ये जो सॉफ्ट एंड वाटर था ये धीरे धीरे यहां से ऊपर जाने लगेगा। ठीक है, क्या करेगा, ये ऊपर जाने लगेगा। मैं इसको क्लियर करके आपको बताता हूं। देखो ये हमारा सॉफ्ट एंड वाटर ऊपर जा रहा है, कौन जा रहा है, सॉफ्ट वाटर। अब क्या होगा फ्रेंड्स, सॉफ्ट वाटर के रास्ते में एक फिल्टर आएगा जिसको हम लोग नाम दे रहे हैं वुडन फिल्टर। तो ये वाटर क्या करेगा, वुडन फिल्टर को पास करते हुए जो भी इसके अंदर इंप्योरिटीज रहेगी वो इंप्योरिटीज यहीं पर रह जाएगी, है ना। और यहाँ पर हमको बिल्कुल एक फिल्टर्ड वाटर मिलेगा जो कि मेरा कैसा रहेगा, सॉफ्ट वाटर रहता है।
ठीक है, जिसका यूज हम लोग किसी भी पर्पस के लिए कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको यही चीज ध्यान में रखना है कि हमारा ये जो वुडन, अ, क्या है फिल्टर है, इससे जो पास होगा उसको हम लोग बाहर रिमूव कर देंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सारी चीजें मैंने आपको एक्सप्लेन करी है बिल्कुल बेसिक से। एक बार फिर से बताता हूं, देखो कि हमारे continuous cold lime soda process के अंदर दो चेंबर होते हैं। एक होता है इनर चेंबर जिसके अंदर हमारा होता है स्टीरर, ये आप देख सकते हैं, मोटर, ड्राइविंग बेल्ट और इनलेट होते हैं रो वाटर के और केमिकल्स के, ठीक है। Outside chamber that is outer chamber की अगर बात करें तो इसके अंदर हमारा वुडन फिल्टर होता है जो कि यहाँ पर दिखाया गया है। दूसरा हमारा फ्रेंड्स होता है क्या, यहाँ पर एक स्लज आउटलेट होता है, है ना। तो ये दो चीज आपको देखने को मिलेगी और एक पॉइंट होता है जहां से कि हम लोग सॉफ्ट एंड वाटर को निकालते हैं, that is valve होता है। एक और वॉल्व होता है जहां से स्लज को निकाला जाता है, ठीक है। तो ये पॉइंट्स आपको क्लियर होने चाहिए। और कैसे क्या प्रोसेस था मैंने आपको समझा दिया है। सेम चीज को मैं आपके लिए लिख कर लाया हूं। देखो ये स्लज जो है, स्लज आप देख सकते हैं कैल्शियम कार्बोनेट का होगा या फिर मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का स्लज होगा। अब क्या होगा ना, आप इसको यूज करते जाएंगे करते जाएंगे, कुछ टाइम बाद क्या होगा, यहाँ पर बहुत ज्यादा स्लज इकट्ठा हो जाएगा, तो आप इस वॉल्व को खोल के स्लज को निकाल सकते हैं यहाँ से, ठीक है। देखो अब सारी प्रोसेस जो मैंने आपको एक्सप्लेन करी है वो लिखी हुई है। देखो यहाँ पर लिखा हुआ है कि in this process raw water and requisite amount of chemical are fed at room temperature from the top into the inner chamber. समझ गए? इनर चेंबर के अंदर हम क्या करेंगे, केमिकल्स मिलाएंगे और एक साइड से वाटर डालेंगे। ये केमिकल्स जो है हमारे कैलकुलेटेड अमाउंटेड होता है, मतलब ना ज्यादा कम ना ज्यादा बहुत ज्यादा, ठीक है। तो उस टाइप से हम लोग डालते हैं और इसको स्टीरर की मदद से क्या करेंगे, घुमाएंगे, जिससे कि अच्छे से मिक्स हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बोला गया है कि आपको विगरसली इसको क्या करना है, स्टीरिंग कराना है, जिससे कि वहां पर कंटिन्यूअस मिक्सिंग हो सके एंड जो भी हमारे रो वाटर्स और द केमिकल जो है वहां से रो वाटर जो भी रहेगा हमारा एंड केमिकल का फ्लो डाउन होगा और सॉफ्टनिंग ऑफ वाटर वहां से हो जाएगा, ठीक है। तो इसको आप याद रखिएगा, एग्जाम में लिखना है, ठीक है। हमने एक्सप्लेन कर दिया आपको, अब आपका काम है इसको याद रखना और आप इसका नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं हमारी वेबसाइट से, ठीक है। यहाँ पर अगर बात करें फ्रेंड्स, यही लिखा गया कि the softened water is allowed to come into the outer chamber. Inner chamber से क्या होता है, वहां पर रिएक्शंस होगी, रिएक्शन होने के बाद जो सॉफ्ट वाटर है उसको बाहर आने दिया जाता है। जैसे कि आउटर चेंबर समझ गए ना आप, ये वाटर यहाँ से इनर चेंबर से ऐसे आएगा, ये आउटर चेंबर है, ठीक है, ऐसे आते जाएगा और बाहर जाते जाएगा, इधर से बाहर जाते जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर यही चीज लिखी गई है। फिर बोला गया है कि जो सॉफ्ट एंड वाटर है वो राइज करता है ऊपर और जो वुडन फिल्टर है उससे पास होते हुए जाता है। हेंस जो भी कुछ स्लजेस इसके अंदर बच गए होंगे वो भी रिमूव हो जाते हैं with the help of that wooden filter, और स्लज को आसानी से हम लोग ब्लो डाउन प्रोसेस से निकाल सकते हैं। स्लजेस सेटल डाउन हो जाता है और वहां से उसको निकाल दिया जाता है, ठीक है। ये चीज मेरे ख्याल से आपको क्लियर, क्लियर हो गई अभी। और यहाँ पर ये लिखा है कि सेटल स्लज को हम लोग पीरियोडिकली निकालते रहते हैं और फिल्टर वाटर जो रहता है कंटिन्यूअसली हमारा आता रहता है, कहां से, filter soft and water outlet से, जो कि टॉप में दिया गया।
तो फ्रेंड्स मेरे ख्याल से यहाँ तक की चीजें आपको क्लियर हो गई होगी। तो इसकी जो वर्किंग प्रोसीजर है वो भी मैंने यहाँ पर लिखी, एक बार आप पढ़ सकते हैं, बाकी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए तो कोई उसके ऊपर ज्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है। तो I hope यहाँ तक की वीडियो में आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होगी कि हम, अ, क्या होती है cold lime soda process और lime soda process. तो कंक्लूड करता हूं फ्रेंड्स, आज हमने क्या बात करी, आज हमने बात करी lime soda process की कि lime soda process क्या होती है। Then फिर हमने बात करी कि cold lime soda process क्या होती है, और उस cold lime soda process के अंदर हमने डिस्कस किया दो type, that is intermittent type and continuous cold lime soda process. फिर मैंने आपको इंटरमिटेंट टाइप के बारे में भी बताया, then फिर हमने कंटिन्यूअस, अ, टाइप के बारे में देखा कि कैसे ये काम करता है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम बात करेंगे friends hot lime soda process के बारे में, तो उस वीडियो को आप जरूर देखें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन या फिर आई बटन में मिल जाएगा। And thank you for watching this video. अगर अच्छी लगी तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। Thank you.